वरदान एक्सप्रेस के आज के इस वीडियो में बात होगी फिर वार्ड क्रमांक दो की, जहां पर कांग्रेस के पार्षद हैं गोविंद तिवारी, जिसकी समस्याएं वरदान एक्सप्रेस पिछले दो दिनों से लगातार उठा रहा है और कुछ सुधार होता हुआ भी नजर आ रहा है। इसके पहले के वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि वार्ड क्रमांक दो में किस तरीके से चौक पड़ी नालियों की सफाई करवाई गई है। इसके अलावा जो सड़कें पर झाड़ू नहीं लग रही थी उन सड़कों पर झाड़ू भी लगवाई गई। उसके बाद फिर सोशल मीडिया पर कीर्ति नगर कॉलोनी के लोगों ने अपने कमेंट करते हुए लिखा कि कीर्ति नगर कॉलोनी में पार्षद का ध्यान क्यों नहीं जाता, जिसके बाद यहाँ पे नगर पालिका पार्षद चुनाव के दौरान भाजपा प्रत्याशी रहे कीर्तिवर्धन बघेल ने ऐसे मैसेज देखे, जिसके बाद उन्होंने अपने व्यक्तिगत सोर्स के अनुसार यहाँ पे सफाई करने वाले नगर पालिका कर्मचारियों को बुलाया और गुरुवार की सुबह यहाँ पे झाड़ू भी लगवाई गई पूरी कॉलोनी में। इसके साथ ही चौक पड़ी नालियों को भी साफ करवाया है, जिसकी तस्वीरें आप स्क्रीन पर लगातार देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ पे झाड़ू लगवाई जा रही है और नालियों की सफाई करवाई जा रही है। और यहाँ पे सफाई के दौरान भाजपा के जो प्रत्याशी थे कीर्तिवर्धन बघेल वो मौजूद हैं। ये छोटा सा ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाइए, ब्रेक के उस पार आपको बताएंगे कि आखिरकार वार्ड क्रमांक दो में कहां तक गुरुवार के दिन साफ सफाई की गई है।
छतरपुर शहर के मध्य शिक्षा के क्षेत्र में 1985 से स्थापित केयर इंग्लिश स्कूल सीबीएसई कक्षा नर्सरी से बारहवीं तक गणित, विज्ञान एवं कॉमर्स में देता है आधुनिक शिक्षा सहित भारतीय संस्कारों एवं प्रतिभा को सम्मान। इसके साथ ही समय समय पर खेलकूद एवं कल्चर एक्टिविटीज़। तो देर किस बात की, अपने बच्चों की बेहतर शिक्षा के लिए चुने केयर इंग्लिश स्कूल और प्रवेश के लिए आज ही संपर्क करें। हमारा पता care English school, bus stand, Chhatarpur.
Break के बाद एक बार फिर आप सभी दर्शकों का स्वागत है वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में। तो वरदान एक्सप्रेस लगातार वार्ड क्रमांक दो की मुहिम चला रहा है, जिसमें गंदगी का अंबार था और वरदान एक्सप्रेस ने यह संकल्प लिया था कि यहाँ की सफाई करवाना है, जिसको लेकर पार्षद भी हरकत में आए थे और पार्षद ने लंबे समय से झाड़ू नहीं लग रही थी, जिसमें झाड़ू लगवाई और इसके अलावा जो नालियां चौक पड़ी थी उस पर भी काम करवाया। जिसके बाद कीर्ति नगर कॉलोनी की भी बात उठी तो यहाँ पे बताया गया कि बजट की समस्या है और कर्मचारी का अभाव है, जिस कारण से काम धीमी गति से चल रहा है। लेकिन उधर इस मामले की जानकारी जैसे ही नगर पालिका पार्षद चुनाव के दौरान भाजपा प्रत्याशी कीर्तिवर्धन बघेल को लगी तो उन्होंने अपनी कीर्ति नगर कॉलोनी में साफ सफाई करवाई और यहाँ पे सुबह के वक्त झाड़ू भी लगवाई। इसके साथ ही चौक पड़ी नालियों को भी साफ करवाया है, जिसकी तस्वीरें उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर जारी की हैं, जिसको हम आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस तरीके से साफ सफाई लगातार हो रही है।
हम अपने वरदान एक्सप्रेस की इस वीडियो में के माध्यम से यही कहना चाहते हैं, सफाई कोई भी करवाए उससे विशेष फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पूरे वार्ड को, नगर को साफ स्वच्छ रहना चाहिए। मुद्दा इस बात का है। यही मुद्दा वरदान एक्सप्रेस ने उठाया था, जो कि आज सफलता की ओर बढ़ रहा है। भले कांग्रेस काम कराए या फिर भाजपा काम कराए, उससे कोई मतलब नहीं होता, लेकिन वार्ड वासियों को सफाई से मतलब होता है, जो अब पार्षद गोविंद तिवारी भी करा रहे हैं। इसके साथ ही जो भाजपा प्रत्याशी थे कीर्तिवर्धन बघेल, वह भी अपने स्तर पर सफाई करवाते हुए नजर आ रहे हैं। अगर ऐसे ही दोनों ही पार्टियों के नेता अपने स्तर पर सफाई करवाते रहे तो जल्द ही पूरा वार्ड साफ स्वच्छ हो जाएगा। इसके साथ ही हम अपनी वीडियो के माध्यम से सभी नेताओं से, जनप्रतिनिधियों से, समाज सेवियों से यही कहेंगे कि पहल कोई भी करे, लेकिन नगर और वार्ड मोहल्ले को साफ स्वच्छ होना चाहिए। सभी की अहम भूमिका होती है, इसीलिए आप लोग भी आगे आइए और अपने वार्ड को, अपने मोहल्ले को, अपने नगर को साफ स्वच्छ बनाने के लिए संकल्प लीजिए। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर जरूर सुझाव दीजिए। इसके अलावा आप हमारे इस कमेंट सेक्शन पर ये ज़रूर बताइए कि सफाई को लेकर आपके क्या विचार हैं। इसके अलावा आपके मोहल्ले में, आपके वार्ड में कहीं पर भी गंदगी है या समस्या है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर लिख सकते हैं। उसका समाधान हमारी टीम जल्द से जल्द करने की कोशिश करेगी, कवरेज दिखाएगी, ताकि जो नगर पालिका का अमला है वो आपके वार्ड में, आपके मोहल्ले में आकर सफाई जल्दी कर सके। फिलहाल वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में इतना ही। ख्याल रखिए, खुश रहिए।